हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। तो यहाँ पे मैं आपको थ्री पीस कॉटन का दिखा रही हूँ फैब्रिक। तो इस फैब्रिक से मैं फ्रॉक कुर्ती बनाने वाली हूँ, बिल्कुल सस्ता और कम रेट में बनने वाली ये फैब्रिक है। तो आपको मार्केट में इस तरह का सूट का भी सात सौ तक आ जाएगा फ्रेंड। तो ये है सलवार का कपड़ा, यानी प्लाजो बनाऊंगी इसको, तो इसको साइड में रखती हूँ। और ये है दुपट्टा और ये है मेन फैब्रिक। तो मेन फैब्रिक से हम आपको gol kurti बनाना सिखाएंगे फ्रेंड। तो आप लोग बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा, इसमें मैं लास्ट में वीडियो में आपको टिप्स और ट्रिक बताने वाली हूँ, इसलिए वीडियो को पूरी देखिएगा फ्रेंड। तो यहाँ पे नेक पे जो बॉर्डर थी मैं निकाल ली हूँ। अब यहाँ ऊपर के पार्ट के लिए मैं फोर फोल्ड में बिछा के इस तरह से रख ली हूँ। तो इसकी चौड़ाई मैं आपको दिखा दूँ, टोटल दस इंच है। तो दस इंच के चौड़ाई के हिसाब से मैं ले लेती हूँ यहाँ पे। और लेंथ मैं यहाँ पे टोटल चौदह इंच ऊपर के रखूँगी और नीचे तीस इंच रखूँगी। टोटल यहाँ पे मैं बयालीस इंच रेडी करने वाली हूँ लेंथ। तो फ्रेंड यहाँ पे चलिए हम यहाँ पे पंद्रह इंच लगाऊंगी, इसलिए शोल्डर में स्टिचिंग देना है, इसलिए इस तरह ले रही हूँ। इस तरह से पंद्रह इंच में मैं लगा के सीधा मार्क लगा लूँगी और लगा के नीचे से लेकर बराबर इस तरह से कट कर लूँ। फ्रेंड ये निशान जो देख रहे हैं, इसको निशान के बाद अब हम यहाँ पे शोल्डर के निशान लगाएंगे। तो यहाँ पे छोटा गला बनाना है, इसलिए मैं छः इंच लगा रही हूँ फ्रेंड। उसके बाद आर्म होल भी सेम मैं छः इंच पे लगा के इस तरह से मैं निशान को कंप्लीट कर लूँगी। तो पूरा एल की तरह लगेगी। इसमें आर्म होल दो दूंगी, एक फ्रंट के लिए एक बैक के लिए। तो इसकी दूरी एक इंच और डेढ़ इंच रहेगी। अब शोल्डर में हाफ इंच दबाव देते हुए दे देना है और नीचे से भी हाफ इंच तक दबाव देना है इस तरह से, जैसे कि ये बाद में झोल ना हो नीचे की तरफ, इसलिए हम यहाँ पे दबाव देते हैं। अब नीचे की तरफ कमर की मार्क लगाएंगे। तो हमारा यहाँ पे कमर टोटल अट्ठाईस इंच का है, तो यहाँ पे सात इंच का मैं ले रही हूँ और दो इंच आगे से बढ़ा के ले लूँगी। तो इस तरह से टोटल आठ इंच और चेस्ट मैं ले ली हूँ यहाँ पे बत्तीस इंच का। तो फ्रेंड यहाँ से मैं सीधा मार्क लगा के इसको मिला लेना है और ये मार्जिन के लिए फैब्रिक बच रहा है, तो यहाँ से कट करके मुझे निकाल लेना है। तो फ्रेंड यहाँ पे बैक पल्ला और फ्रंट पल्ला दोनों एक साथ कट की हूँ, तो इसमें से मैं एक पल्ला हटाऊंगी, साइड रखूंगी और फिर से दोबारा से बराबर मिलाते हुए यहाँ पे आर्म होल में थोड़ा सा कट करूँगी, क्योंकि ये फ्रंट पल्ला है, इसमें थोड़ा कट करना होता है गहराई देकर। अब ये फ्रंट पल्ला की कटिंग हो चुकी है और बैक पल्ला ये वाला पल्ला है, तो इसमें बैक पल्ला की मैं लिख दे रही हूँ। और अब यहाँ पे हम थोड़ा सा कटिंग करेंगे नेक। तो बैक पल्ला के हिसाब से मैं नेक कट कर रही हूँ साढ़े तीन इंच और चौड़ाई अढ़ाई इंच। नॉर्मल जैसे राउंड गला कटिंग करते हैं बिल्कुल वैसे ही कटिंग करूँगी। अब ये कटिंग हो चुकी है फ्रेंड। अब ये फ्रंट पल्ला जो है इसमें नेक की डीप मैं साढ़े छः इंच रखूँगी और ऊपर से मैं अढ़ाई इंच चौड़ाई रखूँगी। और इसके बाद में इस तरह से फीता को तिरछा रखते हुए मैं भी शेप दूँगी।
क्योंकि भी शेप में हल्का सा ऊपर की तरफ गुलाई दे रही हूँ। और ओपन करने के बाद ये वाला पट्टी जो मैं खोल के पहले से निकाल दी थी उसको अब सेंटर में लगा के रखूँगी, इसको मिलाते हुए। तो बिल्कुल आपको सेंटर में मिला तो यहाँ पे हम सेंटर में नीचे से एक इंच छोड़ते हुए यहाँ पे बीचों बीच मिला लेंगे, ऊपर से हाफ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे इस तरह से फोल्ड करके, और यहाँ से सिलाई लगाते हुए कंप्लीट कर लेंगे। तो फिर आप देख सकते हो यहाँ पे मैं नेक पे बॉर्डर लाइन को चिपका ली हूँ, यानी सिलाई से कंप्लीट की हूँ। और ये नेक जो फैब्रिक से मैं बनाई हूँ भी शेप में सेम साइज़ का कट करके डेढ़ इंच का चौड़ाई रखी हूँ और साइड से फोल्ड कर दी हूँ। अब यहाँ किनारे में हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई कर दूँगी और सिलाई यहाँ पे ज़्यादा नहीं लेना है, हाफ इंच से थोड़ा कम लेना है। और भी शेप है तो भी शेप में हम सिलाई यहाँ पे लगा लेंगे और लगा के इस तरह से नेक की कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पे फ्रेंड देख सकते हो नेक पे सिलाई मैं कर दी हूँ। अब यहाँ से छोटे छोटे नोच लगाने होते हैं जिससे हमारा नेक जो है फिनिशिंग आ सके। तो यहाँ पे बिना बुकरम के नेक बना रही हूँ फ्रेंड। तो इस तरीके से अगर आप नेक बनाते हैं तो बहुत कम समय में आपका नेक बन के तैयार हो जाएगा फ्रेंड। अब इसके ऊपर आप सिलाई लगाओ या तुरपाई लगाओ, आपकी खुशी। मगर यहाँ पे मैं सिलाई से नेक की कंप्लीट करने वाली हूँ फ्रेंड। तो देखो मैं इजली तरीके से यहाँ पे सिलाई की कंप्लीट कर रही हूँ। तो फ्रेंड ये नेक बनाना आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर मेरे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड। तो देखो फ्रेंड ऊपर की पार्ट ये रेडी हो चुकी है नेक। अब इस तरह से नेक तैयार करने के बाद हम यहाँ पे इस तरह से फैला लेंगे। फैलाने के बाद अब इसको यहाँ पे साइड कर देंगे। उसके बाद बैक गला को यहाँ पे रेडी करने से पहले हम यहाँ पे दिखा दें आपको तिरछी पट्टी है। ये तिरछी पट्टी यानी उड़े पट्टी को इस तरह से डबल रखना है। उसके बाद बैक पल्ला को नेक के ऊपर इस तरह से स्टिच लगाना है। तो नॉर्मल जैसे आप गले बनाते हो तिरछे पट्टी से, उस तरह से आपको यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन लेते हुए सिलाई लगा लेनी है। तो जैसे वीडियो में आप देख रहे हो बिल्कुल फॉलो करना। अब यहाँ से एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है इसको कट कर देना है। उसके बाद में ये वाला फैब्रिक को देखो नाखून से इस तरह से दबा देना है अंदर की तरफ। उसके बाद में इसके ऊपर फ्रंट पल्ला रखना है सीधे में सीधे मिलाते हुए, और नेक वाली जो ये तिरछी पट्टी है आगे की तरफ होनी चाहिए। उसके बाद इसके ऊपर ओवरलैप करते हुए इस तरह से फोल्ड करना है और हाफ इंच का दबाव देते हुए सीधी सिलाई लगा लेनी है फ्रेंड। तो यहाँ पे दोनों शोल्डर में सेम तरीके से मैं मिलाकर यहाँ पे शोल्डर को इस तरह से हम सिलाई लगाएंगे। तो इस तरीके से अगर आप सिलाई लगाते हैं शोल्डर में तो नेक की फिनिशिंग बहुत अच्छी आने वाली है। तो सिलाई करने के बाद मैं आपको पलट के दिखाऊंगी कैसी फिनिशिंग आती है। देखो फ्रेंड यहाँ पे इस तरह से पलटने के बाद सीधे में देखो कितनी फिनिशिंग आती है। तो इस तरह से आप नेक बनाना बिल्कुल रेडीमेड की तरह बहुत अच्छी लुक आने वाली है। अब यहाँ इसके ऊपर में आप सिलाई लगा लो या तुरपाई कर लो फ्रेंड। तो हमने यहाँ पे मशीन से सिलाई करने की हम ज़्यादा पसंद किए हैं क्योंकि ये रेडीमेड लुक मैं दे रही हूँ Kurti की। तो फ्रेंड यहाँ पे बिल्कुल रेडीमेड लुक देना है तो मशीन से ही सिलाई करके गला को कंप्लीट करूँगी। तो फ्रेंड यहाँ पे गला कंप्लीट हो चुकी है। अब इसकी रेडी आगे पीछे की गला हो चुकी है। तो यहाँ से हम अब आपको बता दें, जितना भी एक्स्ट्रा धागा वगैरह है सब कट कर लीजिए, इससे आपका फिनिशिंग नज़र आएगा फ्रेंड। तो गला देखिए कितनी खूबसूरत और शोल्डर में फिनिशिंग आई है फ्रेंड। तो इस तरह से आपको रेडी करना है। अब नीचे के पार्ट के लिए हम यहाँ पे गेदर्स कटिंग करेंगे, यानी घेर बनाएंगे। तो घेर के लिए हम यहाँ पे देखिए फोर फोल्ड में बिछा ली हूँ, यानी एक सामने के पल्ला एक पीछे के लिए। तो यहाँ पे इसकी लंबाई तीस इंच रखी हूँ फ्रेंड। तो यहाँ पे फैब्रिक जितना था उसकी चौड़ाई टोटल इक्कीस आ रही है, यानी इक्कीस का डबल करेंगे तो चौवालीस आएगा। तो इस तरह से चौवालीस से घेरा और लंबाई यहाँ पे तीस इंच का है। अब इसमें से हम कैसे सिलाई करेंगे, एक फैब्रिक को हटा देंगे यहाँ से और एक फैब्रिक को यहाँ पे फैला के इस तरह से रखेंगे और किनारे से दो इंच छोड़ते हुए इस तरह से हम प्लेट लगाएंगे छोटे-छोटे एक एक इंच की दूरी पे। तो इस तरह से प्लेट लगा के रेडी करना है पहले। उसके बाद इसके ऊपर में ऊपर का जो पार्ट है इस तरह से सेंटर मिलाते हुए दोनों तरफ से किनारी में सिलाई लगा के इस तरह से सीधा जब करेंगे तो कुछ इस तरह से लुक आने वाली है। तो फ्रेंड इस तरह से आपको पहले सिलाई करके यहाँ पे कंप्लीट कर लेना है, डबल डबल सिलाई लगा लेना फ्रेंड। अब ये सिलाई कंप्लीट हो गई है फ्रंट पल्ला में। अब बैक पल्ला में भी सेम हम लगाए हैं सिलाई। तो ये गेदर्स देखिए कितनी अच्छी आई है फ्रेंड। तो यहाँ गेदर्स आप अपना पसंद से छोटा बड़ा दे सकते हो। तो मैं यहाँ पे नॉर्मल एक इंच का गेदर्स लगाई हूँ। तो फ्रेंड ये गेदर्स आपको कैसा लगा इस तरह का अगर आप सिलाई करना चाहते हैं तो बिल्कुल कॉटन के पीस से इस तरह से अच्छी गेदर्स आती है फ्रेंड, तो आप बना सकते हो। उसके बाद में बारी आती है बाजू लगाने के लिए। तो इस शोल्डर में हम बाजू लगाएंगे, अभी बाजू कट करना होगा। तो चलिए हम आपको बाजू कट करना सिखाते हैं। तो ये प्लाजो में से मैं कपड़ा बचा के रखी हूँ और ये Kurti में से इतना ही कपड़ा बचा था, तो ये दोनों को मिला के हम यहाँ पे लेंथ तैयार करेंगे। तो फ्रेंड यहाँ पे टोटल उन्नीस इंच का रेडी करूँगी। तो टोटल यहाँ पे मैं ले ली हूँ, ये देख सकते हो फ्रेंड। तो इस तरह से आपको लंबाई ले लेना है। अगर आपको लेस से जॉइंट पे डिजाइन देना है तो दे सकते हो। तो यहाँ पे हम बेल स्लीव बनाएंगे। तो यहाँ पे हल्की सी एक इंच के डीप देते हुए गुलाई दे रही हूँ सामने से, और यहाँ पे आर्म होल की गुलाई तीन इंच पे देने के बाद यहाँ पे हल्का सा शेप दे दूँगी, जैसे नॉर्मल बाजू का शेप देते हैं। उसके बाद में इस तरह से मार्क को कंप्लीट करते हुए आपको दिखा रही हूँ।
तो ये मार्क आपको कुछ इस तरह से आपको देना है। तो फ्रेंड ये गर्मी के टाइम में ये बाजू ज़्यादा पसंद आ रही है लड़कियों को। आप ये स्लिप एक बार बना के ज़रूर देखना फ्रेंड, बहुत लुक अच्छा आने वाला है फ्रेंड। तो इसकी कटिंग बहुत आसान है और स्टिचिंग भी। तो इसको इस तरह से खोल लेना है और एक एक पल्ला को निकाल लेना है यहाँ से। और निकालने के बाद कुछ इस तरह से आपको रख के ज्वाइंट कर लेना है। ज्वाइंट करके आप चाहो तो यहाँ पे एक लेस लगा के भी स्टिच कर सकते हो, नहीं तो नॉर्मल इस तरह से फोल्ड करके सिलाई लगा लेना। तो यहाँ पे बाजू हमने रेडी कर ली है। तो यहाँ देख सकते हो आप, यहाँ पे दोनों बाजू की फिनिशिंग आ चुकी है फ्रेंड। अब यहाँ पे हम स्लीव फिटिंग लगा के लगा सकते हैं या ओपन करके। तो फ्रेंड दोनों तरीका है। अगर आपको बाजू लगाना है तो साइड की फिटिंग लगा के बाजू दोनों साइड में लगा लेना। अगर इस तरह से आपको दिक्कत आती है तो एक और तरीका है जो मैं आपको समझाने वाली हूँ। तो फ्रेंड आप दोनों तरीक़ों से बाजू लगा सकती है, दोनों ही आसान है फ्रेंड। तो आपका कौन सा बाजू का लगाने का तरीका ज़्यादा अच्छा लगता है वो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, तो मैं आपको ज़रूर बताऊंगी फ्रेंड। तो देखिए यहाँ पे मैं बिल्कुल इजी तरीके से समझा रही हूँ। ओपन करना है आपको Kurti और इस तरह से बाजू को इसके ऊपर सेंटर में मिला के इस तरह से रखना है और सीधे में सीधे रख कर यहाँ से स्टिच गोलाई में लगा लेना है। लगाने के बाद उसके बाद यहाँ पे देख सकते हो दोनों बाजू में लगा ली हूँ। अब यहाँ पे हम फिटिंग लगाएंगे बाजू के मोड़ी से लेके इस तरह से डबल हम बिछा लेंगे, बिछा के और यहाँ से लेकर पूरा बंद कर देंगे नीचे तक। तो दोनों साइड की सिलाई हम यहाँ पे कंप्लीट कर लेंगे। और यहाँ पे कंप्लीट करने के बाद नीचे की घेरा में भी हम यहाँ पे हल्का सा फोल्ड करेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे पिक को भी लगा सकते हो, नहीं तो हाफ इंच सिंगल सिलाई लगा के कंप्लीट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे सिंगल सिलाई लगा के कंप्लीट करूँगी और साइड का ओपन नहीं रखना है तो आप बंद कर देना, नहीं तो आपको अगर पसंद है साइड का ओपन रखना तो रख सकते हो, पर मैं यहाँ पे दोनों साइड बंद कर दी हूँ सिलाई। गोल फ्रॉक कुर्ती है इसलिए फ्रेंड्स। तो नीचे की सिलाई देखो मैं लगा दी हूँ नॉर्मल। ये Kurti अब रेडी हो चुकी है फ्रेंड। तो ये मैं आपको बता रही हूँ टिप्स और ट्रिक। ये Kurti कॉटन का पीस है जिसमें अढ़ाई मीटर फैब्रिक ऊपर का है फ्रेंड। इससे मैं बनाई हूँ कॉटन प्रिंटेड गोल फ्रॉक फ्रेंड। तो ये गेदर्स वाले फ्रॉक बनाना बहुत आसान है। अगर आप थ्री पीस कॉटन का पीस ले आते हो तो उससे आप आराम से प्लाजो और gol kurti बना सकते हो। समर सीजन के हिसाब से ये बहुत आरामदायक होगा फ्रेंड। अगर इस तरह का Kurti पीस आपको अगर चाहिए तो फ्रेंड मार्केट में आपको सात से आठ सौ के रेंज में ये Kurti का पीस ज़रूर मिलेगा आपको, अगर इस तरह का आप पीस बनाना।